हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम Upchar Nuskhe चैनल में रोजाना एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिले।
14 april 2020 kalashtami vrat shubh muhurat, सफलता के पांच महा उपाय। प्रत्येक माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि के दिन कालाष्टमी का व्रत रखा जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार मान्यता है कि कृष्ण अष्टमी के दिन भगवान शिव अपने भैरव स्वरूप में प्रकट हुए थे, जिस कारण इस दिन भगवान शिव के काल भैरव स्वरूप की पूजा की जाती है। भगवान काल भैरव को शिव का पांचवा अवतार माना गया है। शास्त्रों में वैशाख का महीना व्रत त्योहारों की दृष्टि से काफी शुभ होता है। यदि आज के दिन कुछ आसान उपाय किए जाएं तो जीवन में सफलता प्राप्ति की जा सकती है। आज हम आपको साल 2020 बैसाख माह कालाष्टमी व्रत की शुभ तिथि, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और इस दिन किए जाने वाले उपाय के बारे में बताएंगे। सबसे पहले बात करते हैं कालाष्टमी व्रत शुभ मुहूर्त 2020। साल 2020 में बैसाख माह में कालाष्टमी का व्रत 14 अप्रैल मंगलवार के दिन रखा जाएगा। baishakh krishna ashtami शुरू होगी 14 अप्रैल मंगलवार शाम चार बजकर ग्यारह मिनट पर। वहीं अष्टमी तिथि समाप्त होगी 15 अप्रैल शाम चार बजकर इक्यावन मिनट पर। कालाष्टमी काल भैरव जयंती पूजा विधि। कालाष्टमी के दिन भगवान शिव के पांचवें अवतार काल भैरव का जन्म दिवस मनाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार आज के दिन इनका जन्म हुआ था। भैरव बाबा को तांत्रिक देवता भी कहा जाता है, इसीलिए इनकी पूजा रात में करने का विधान है। अष्टमी तिथि के दिन स्नान ध्यान के बाद भगवान भैरवनाथ को अबीर, गुलाल, चावल, फूल और सिंदूर चढ़ाएं और उनकी कृपा पाने के लिए नीले रंग के पुष्प उन्हें अर्पित करें। इसके बाद भैरवनाथ की व्रत कथा पढ़ें। मान्यता है कि इस तरह विधि विधान से की गई पूजा के फलस्वरूप व्यक्ति की मनोकामनाएं तो पूरी होती ही हैं, साथ ही इनकी पूजा करने से किसी भी चीज का भय नहीं रहता और जीवन में समृद्धि आती है। सफलता प्राप्ति के पांच महा उपाय। कालाष्टमी के दिन यदि भगवान शिव की पूजा की जाए तो भगवान भैरवनाथ का आशीर्वाद अवश्य मिलता है, क्योंकि भगवान भैरव की उत्पत्ति भगवान शिव के अंश के रूप में ही हुई थी। आज के दिन 21 बिल्व पत्र पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। इससे भगवान भैरवनाथ प्रसन्न होकर भक्तों को सफलता और मनोकामना पूरी करते हैं। कालाष्टमी के दिन भगवान भैरवनाथ को सिंदूर, सरसों का तेल, नारियल, चना, इनमें से कोई भी चीज जरूर चढ़ाएं। काल भैरव को प्रसन्न करने के लिए कालाष्टमी के पावन दिन भगवान भैरवनाथ की प्रतिमा के आगे सरसों के तेल का दीपक जलाएं। कालाष्टमी के दिन भगवान भैरवनाथ को प्रसन्न करने के लिए काले कुत्ते को मीठी रोटी बनाकर खिलाने से न सिर्फ भगवान भैरवनाथ बल्कि शनि देव की कृपा भी प्राप्त होती है। कालाष्टमी काल भैरव व्रत कथा। प्राचीन कथाओं के अनुसार एक बार भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी में श्रेष्ठता को लेकर विवाद हुआ। इस विवाद को समाप्त करने के लिए महादेव ने सभा बुलाई, जिस सभा में सभी ऋषि मुनि और महा और महात्मा पधारे। कथा के अनुसार शिव ने इस सभा में जो निर्णय लिया वह सभी को मान्य था, लेकिन ब्रह्मा जी शिव के इस फैसले से खुश नहीं हुए और उन्होंने भगवान शिव का बहुत अपमान कर दिया। इस अपमान से क्रोधित होकर ही शिव ने अपना रौद्र रूप धारण कर लिया। भगवान शिव द्वारा उनका यह रौद्र रूप ही काल भैरव कहलाया। तभी से भगवान शिव के काल भैरव रूप की पूजा की जाने लगी।
दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हों तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।